नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपनी YouTube channel technictich में। दोस्तों ये Panasonic का LED TV आया है जिसका मॉडल नंबर है टी एच बत्तीस ई टू हंड्रेड डी एक्स। तो दोस्तों इसको पहले हम ऑपरेट करते हैं। ये हमने ऑपरेट किया दोस्तों, ये चल रहा है, लेकिन ये फॉल्ट आप समझने की कोशिश कीजिए, मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों ये फॉल्ट फ्रीजिंग का है, डिस्प्ले में चित्र रुक रुक के चलता है दोस्तों। तीन सेकंड रुक जाता है, फिर से चलने लगता है और फिर से तीन सेकंड रुक जाता है और फिर से चलने लगता है। तो इसका प्रॉब्लम दोस्तों फ्रीजिंग का कहलाता है। तो ये लेवल सेक्टर का फॉल्ट हो सकता है या Gait draever बोल सकते हैं। दोस्तों इसमें हम देखेंगे, तो चलिए चलते हैं वीडियो की ओर।
सब्सक्राइब करें technictich चैनल को, बेल आइकन को दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि हमारे नए वीडियो की अपडेट आप तक मिलती रहे।
तो चलिए दोस्तों, इसका सॉल्यूशन तो हमने कर लिया, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ, तो एंड तक ये वीडियो देखते रहिए दोस्तों कि इसमें हमने ए, क्या किया। तो दोस्तों सभी को पता होगा कि इसमें इस फॉल्ट में freezing freezing का फॉल्ट जो है उसमें लेवल सेक्टर का फॉल्ट आता है। दोस्तों इसमें ओ डी डी इवन जो सिग्नल आता है वो दोनों आपस में जुड़ जाते हैं, इसके कारण ये फॉल्ट बनता है। दोस्तों यहाँ पर यहाँ लिखा हुआ है ये लेवल सेक्टर का फॉल्ट है, ये इवन और ये इसके आगे तीन नंबर है जो ओ डी डी है। दोस्तों यहाँ पर ये सारे पॉइंट दिए हुए हैं उसकी यहाँ पर। दोस्तों तो हमने इसमें क्या किया मैं अभी आपको सब कुछ समझाऊंगा। दोस्तों ये लेवल सेक्टर का फॉल्ट है और इसमें आ, आपको जो ओ डी डी और इवन जो पॉइंट आता है उसकी आ, प्रिंट को ड्रॉप करना पड़ेगा, आ, तब भी ये फॉल्ट सही होगा। दोस्तों तो यहाँ पर हम पहले वोल्टेज चेक करते हैं। दोस्तों ये माइनस फाइव वोल्टेज जो कि वीजीएल का वोल्टेज है। और दोस्तों मैं आपको इस जो हमने पॉइंट कटिंग किया उस पर हम आपको चेकिंग करके बताएंगे कि पहले इसमें क्या था। तो दोस्तों यहाँ पर ये छः नंबर और सात नंबर जो पिन है उसको हमने ब्लॉक किया और छः नंबर सात नंबर ये वीजीएच और वीजीएल का पॉइंट आता है दोस्तों। यहाँ से ये सिक्स नंबर और ये सेवन नंबर, तो सिक्स नंबर और सेवन नंबर के प्रिंट को हमने कट कर दिया और उसमें से हाई वोल्टेज जो सेवन नंबर है उस पर हमने दे दिया सत्ताईस वोल्ट जो वीजीएल वीजीएच कहलाता है दोस्तों, उसको हमने कर दिया। पहले इसमें क्या था, इस पॉइंट प्रिंट को काटने से पहले यहाँ पर इस पॉइंट पर कभी माइनस वोल्टेज आ जाते थे और कभी सत्ताईस वोल्टेज आ जाते थे, तो ये दोनों आपस में मिक्स हो जाते थे, तो इसलिए ये पिक्चर रुक रुक के चलता था दोस्तों। जो यहाँ पर जो हम इस पॉइंट पर चेकिंग कर रहे वहाँ पर दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये माइनस आ गया और फिर से ये सत्ताईस वोल्टेज आ गए, ये माइनस आ गया। दोस्तों इस प्रिंट को हमने काट दिया, ये सिक्स नंबर की जो पिन है उसको हमने काट दिया और सेवन नंबर की जो पिन है उसको हमने वीजीएच वोल्टेज डायरेक्ट बास बाईपास कर दिए। तो क्या हुआ, ये पिक्चर सही हो गया। लेकिन इसमें दूसरी भी दिक्कत थी दोस्तों, इसको हमने ये प्रिंट काटनी पड़ी जो सीकेबी लाइन है दोस्तों, उसको हमने दो सीकेबी लाइन को काट दिया, एक को ग्राउंड कर दिया और एक को काट दिया दोस्तों। तो ये डिस्प्ले बिल्कुल आ, सही हो गया दोस्तों। मैं अभी आपको ऑपरेट करके भी बताऊंगा कि सही हुआ है कि नहीं। हमने तो ये फॉल्ट सॉल्व कर लिया दोस्तों, लेकिन ये दोस्तों एलजी पैनल है और टीवी Panasonic का है दोस्तों।
इसमें मदरबोर्ड जो आता है वो कॉम्बो आता है दोस्तों। तो देखिए ये बिल्कुल आ, सही हो गया दोस्तों। पहले रुक रुक के चलते थे और अब ये बिल्कुल रेडी हो गया है। तो दोस्तों इसमें इस मदरबोर्ड में इनबिल्ट टिकॉन बोर्ड आता है और कॉम्बो बोर्ड आता है दोस्तों। इसमें आपको बारीकी से काम करना पड़ेगा, दूसरी प्रिंट कट जाएगी तो ये पैनल आपका ख़राब हो सकता है दोस्तों। इसलिए पूरा पूरा सावधानी पूर्वक ये काम करना पड़ता है दोस्तों, क्योंकि एक दूसरे की पिन जो शॉर्ट हो जाएगी ये प्रिंट तो भी आपकी पैनल ख़राब हो सकती है दोस्तों। ये इनबिल्ट टिकॉन बोर्ड है दोस्तों, यहाँ पर ये टिकॉन बोर्ड दिया हुआ है जो कि पैनल में नहीं आता, यहाँ पर ये दिया हुआ है। तो ये कॉम्बो बोर्ड है एक तरह का और यहाँ पर कुछ भी दिया हुआ नहीं आता दोस्तों। तो यहाँ पर सावधानी पूर्वक आपको पूरा काम करना पड़ेगा दोस्तों। तो ऐसा वीडियो था दोस्तों। तो आपको वीडियो अच्छा लगा हो और आगे आप यही वीडियो, ऐसा ही वीडियो देखना चाहते हैं इस फॉल्ट का शॉर्टकट में, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक कर दो। तो दोस्तों यहाँ पर ये सारे पॉइंट दिए हुए हैं, तो आगे लिखा भी हुआ, भी हुआ है। तो अगले वीडियो तक जय हिंद, जय भारत।